Hello everyone, welcome back to the channel. आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जहां पे आपको tally से रिलेटेड डिफरेंट टाइप के ट्यूटोरियल्स मिल जाते हैं। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप सेल इनवॉइस पास करते समय buyer और consignee अलग-अलग डिटेल डालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है। मतलब आप चाहते हैं कि आप अपने इनवॉइस में buyer और consignee डिटेल अलग-अलग एंटर करें, तो उसके लिए आप क्या करेंगे। लेकिन उससे पहले हम buyer और consignee समझ लेते हैं। एक्चुअली जब आप अपना इनवॉइस बना रहे हैं तो जो खरीदार है, माल का जो खरीदार है buyer, वो कोई और है और उन्होंने कहा है कि जो माल है वो आप कहीं और पहुंचा दीजिए। जैसे कि आपको ए बी सी लिमिटेड बोलते हैं कि इतना माल हमारा आप एक्स वाई जेड लिमिटेड में पहुंचा दीजिए। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपके इनवॉइस में buyer डिफरेंट एंटर करना पड़ेगा और जो consignee है वो डिफरेंट एंटर करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इनवॉइस में buyer और consignee की डिटेल जो अलग-अलग है वो आपको देनी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, एक बार हम प्रॉब्लम समझ लेते हैं। यहाँ पे हम वाउचर में जाएंगे और एफ एट प्रेस करेंगे आपका इनवॉइस पास करने के लिए। तो जैसे यहाँ पे आपने सेल इनवॉइस ओपन कर लिया, इसके बाद आपको पार्टी डिटेल एंटर करनी है। तो यहाँ पे हमने पार्टी डिटेल एंटर कर लिया और इसके बाद आप डिस्पैच डिटेल में एंटर करने पर यहाँ पे आप देखेंगे कि पार्टी डिटेल में आपका जो buyer है केवल वही शो हो रहा है, लेकिन साथ में मुझे यहाँ consignee चाहिए। तो उसके सॉल्यूशन के लिए आपको क्या करना है, एक छोटा सा ऑप्शन है जो कि आपको ऑन करना पड़ेगा और सिंपली आप consignee डिटेल एंटर कर लेंगे। लेकिन उससे पहले अगर वीडियो आपको अब तक का अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए, जिससे उन लोगों को भी पता चल जाए कि हम अपने इनवॉइस में ही buyer और consignee कैसे एंटर कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या क्या करना है, सिंपली जब आप पार्टी डिटेल पे एंटर कर लेंगे और यहाँ पे आ जाएंगे इस स्क्रीन पे, यहाँ पे आपको एफ ट्वेल्व प्रेस करना है। जी हाँ, एफ ट्वेल्व आप प्रेस करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे provide separate buyer and consignee detail, इस ऑप्शन को आपको वाई प्रेस करके यस कर देना है। यस करने के बाद आप इसको सेव कर देंगे। अदर ऑप्शन भी आप चाहते हैं तो उनको भी यस कर सकते हैं, अदरवाइज उनको नो रहने देंगे और इसको स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेंगे। एंटर प्रेस करके भी एक्सेप्ट कर सकते हैं और कंट्रोल ए प्रेस करके भी एक्सेप्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अब आप देखेंगे कि जैसे ही हमने एक्सेप्ट कर लिया तो आपकी buyer की डिटेल डिफरेंट है और यहाँ पे consignee की डिटेल आप अलग डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने buyer और consignee को अलग कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और भी कोई टॉपिक जिस पर आप वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।